मेरे जारकंड वासियों जोहार जैसे कि आप सब को मालूम है कि कल हम लोगों ने राज में सरुदलिय बैठक की और आज हम अपने सरकार के सहयोगी दलों के साथ भी हमने एक बैठक की और राज की करोना की स्थिति को ध्यान में रखकर कई महत्पूर्ण बिचार कई सुझाओ हमारे विपक्त के साथियों के तरब से आया है और मौझूदा हालात को ध्यान में रखकर सरकार ने कुछ प्राथमिक रस्तर पर कुछ नेने लेने लिया है जो हम आपको बताना चाहते हैं जो राज में जो वास्तवी की स्तीती है वो लगभग आप सब लोग अपने एर्धियत、 अपने महले में चीज़ों को आप विथियों को महसूस कर रहे हैं, देख रहे हैं हम अपने सिमित संसादनों के माध्यम से विबस्थाओं को सुदेड करते हुए और मजबुती से लोगों के स्वास्त लाब कैसे हम दे पाएं इस विशे पर हम लोग लगातार प्रयासरत हैं पूरे राज में जीले अस्तर पर ऑक्षिजन युक्त बेट का उप्लब्द कराना राज में आत्मरक्षक दवाओं की उप्लब्दता के लिए लगातार प्रयास करना राज के परमुक शहरों में हमारे मुख्य मेडिकल कॉलेज में रिसेट सेंटर में बेडों की संख्या बढ़ाना हम लोग ने सुनिशित कर लिया है लेकिन जैसे जैसे बेड़ें बढ़ रही हैं वैसे वैसे ओक्षिजन भी बहुत तेजी से हो रहा है बहुत तेजी से लोग उन रिक्त जगहों को भर रहे हैं इसका मतलब कि यहां पर अभी संकरमन की इस्थिती में गती में कमी नहीं आई है अभी यह गती कब तक रहेगी यह कह पैना बड़ा मुश्किल है फिर भी हम लोगों ने इस संकरमन को थोड़ा इसका जो रफ्तार है उस में कमी करने के लिए जो इन लोगों जो हम लोगों का इस संकरमन का जो चेन है उसको ब्रेक करने का कुछ हम लोगों ने प्रात्मिक अस्तर पर नेने लिया है जैसे कि अभी ये नेने लिया गया है कि सभी स्कूलें अब बंध होंगी सभी कॉलेजेज बंध होंगे सभी कोचिंग संस्थाएं बंध होंगी सभी ट्रेनिंग संस्थाएं बंध होंगी सभी आईटी आई बंध होंगे सबी आंगनबाडी के अंदरे बंद होंगे साधीक के कारिकरम में अधिकतम संख्या जो 200 रखे गई थी उसो घटा कर 50 कर दिया गया है 50 से अधिक लोगों की संख्या ना बढ़ा है ये हम लोगों का आग्रह होगा और राज में होने वाली अगामी जितने भी परिक्षाएं है किसी भी अस्तर की स्कूल के हों, कॉलेज के हों इंट्रेंस हों या फिर किसी भी सस्तागत परिक्षाएं है सभी परिक्षाओं को अगले आदेस तक रद किया जाता है और हम लोग फिर इन विसेयों पर एक माह के उपरांत इसकी समख्षा करेंगे फिर आगे का निर्ने लिया जाएगा और विसेयस परहिसिती में समय समय पर सरकार द्वारा और भी निर्ने लिये जा सकते हैं जो राज हित में, यहां के लोगों के हित में हो, यहां के इस संकर्मन को कंट्रोल करने के हित में हो इसलिए आप सब लोगों से आग रहा है हमारा कि इस संकर्मन को बहुत हलके में ना लें पहले के संकर्मन से ये अभी के संकर्मन एक घातक रूप में हम लोग के सामने आ रहा है जहां बच्चे, बुढे, नौजवान, सभी लोग इसके लपेट में आ रहे हैं इसलिए सभी विसेश का नौजवानों से मिरा आग रहा है कि थोड़ी दिनों के लिए हम लोग अपने मौज मस्तियों को अपने चीजों को बंद करें इदह उदर बेज़ा घुमना बंद करें ताकि इसका जो चेन रियक्शन है इसमें ठहरा हुआ, इसमें रुकावट हो नहीं तो बहुत मुश्किले होंगी चीजों को हालात को संभालना और ये मान के चलें कि जिससे भी आप मिलते हैं वो अगला कुरोना संक्रमीत है और इसी सोच के साथ आप अपने कदमों को आगे बढ़ाएं अगर कोई अगला संक्रमीत है आप उससे संक्रमीत होंगे आपके पूरे परिवार, आपके बाल बच्चे, आपके जितने भी रिष्टे नाते हैं सभी इस संक्रमन में चपिट में आ जाएंगे इसलिए आप लोगों से आगरा है कि अभी बेवज़ा कोई भी सहर में ना घुमे और जो भी आवज़ सकता अनुसार कोई भी निकलते हैं विसेश परिस्ति पे आप निकल सकते हैं लेकिन मुँ में मास जरूर लगाएं लोगों से दूरियां जितना अधिकतर माप बना सकते हैं उतना बना के रखें भीड के जुन में बिलकुल ना रहें यह हम लोगों का आगरा होगा धन्यवाद